दोस्तो ये मेरे पास थोड़ा सा डेटा है Employer ID, Name, Age मैंने क्या किया है यहाँ पे Age निकालने के लिए VLOOKUP लगाया है यहाँ Age के नीचे वाले सेल में मैंने लगा रखता है VLOOKUP जो क्या करेगा इस सेल से LOOKUP value लेगा उसको चेक करेगा डेटा में और उसकी Age फिर आपको वो निकालके यहाँ पे लाके देगा ठीक है? मैंने यहाँ पे ID डाली हुई है P001 तो यहाँ पे P001 की जो Age है 34 वो यहाँ पे VLOOKUP दिखा रहा है मैंने ID चेंज की P002 तो यहाँ पे VLOOKUP बोल रहा है Not Found यहाँ पे तो डेटा में तो ID है P002 और इसकी Age भी है सब कुछ है तो यहाँ पे यह Not Found क्यों बोल रहा है फिर से मैंने ID चेंज की 4 तो 4 गा result इसने दिखा दिया मैंने ID चेंज की 5 तो फिर से Not Found तो वी लुक अप इस लुक अप वैल्यू को इन वैल्यूस में match क्यों नहीं कर पा रहा इसका क्या कारण है दोस्तों ओके इसी समस्या का यह दूसरा पहलो आप देखिए यहाँ सीट वन पे मेरे पास यह कुछ fruits के नहीं मैंने टाइप कर रखे है ठीक है यहाँ पे Apple दो बार है ठीक है मैं क्या करता हूँ इनको select करता हूँ और इन में से duplicates को remove करता हूँ data पे मैं गया और remove duplicate पे click किया और यहाँ OK पे click कर दिया तो यह Excel बोल रहे है कि no duplicate value found जबकि यहाँ पे Apple दो बार है तो यह क्या कारण है कि duplicate delete नहीं हो रही है और यहाँ पे VLOOKUP के अंदर lookup value data में match नहीं हो पा रही है इसका कारण है दोस्तो space space इसका कारण है अभी मैंने यहाँ पे जो ID दिया है P005 आप data के अंदर जाओ यह रहा P005 इस पे double click करो और देखो यहाँ पे last में एक space है यहाँ पे last में space दिया हुआ यह देखिए है ना उसी तरह से आप यहाँ जाओगे P002 इस पे double click करो last में space है और अगर text values में space हो तो वो space उन text values को unique कर देता दोस्तो यही कारण था जिस वज़े से यहाँ पे we look up इस value को यहाँ इस data में match नहीं कर पाया space ठीक है और यह space का ही कारण यहाँ पे था कि आपके data में जो duplicate थी वो delete नहीं हो पाई apple पे click करोगे यहाँ पे कोई space नहीं है apple से पहले, a से पहले और e के बाद बट यहाँ apple पे double click करो तो यहाँ पे e के बाद एक space है जिस space ने दौनों को unique कर दिया ठीक है दोस्तो यह है तो समय से बहुत चोटी बट sometimes हमें बहुत ज़्यादा irritate कर देती है कि दिक्कत क्या है क्यों delete नहीं हो रही है क्यों we look up काम नहीं कर पा रहा है ठीक है तो इसका समाधान क्या है दोस्तो अब देखो एक value होगी तो उसमें से space हटा दोगे double click करके backspace इस हजारो लाको तो आप space कैसे अटा होगे तो इसके लिए simple formula है trim का जैसे मैं यहाँ पे 2-3 space प्रेस कर देता हूं आप एक formula यूज कीजिए trim equal trim bracket open इसमे text value आपको देनी है यह दे दिया मैंने bracket close और enter प्रेस किया तो यहाँ आपका यह result आ गया ठीक है अब यहाँ यहाँ double click नह से मैंने प्रेस किया और इनके उपर right click करो paste special और यहाँ values पे tick लगाओ select करो और ok कर दो तो यह जो formula है यह values की तरह paste हो गई है अब यहाँ double click करो apple के बाद कोई space नहीं है जबकि यहाँ पे space है है तो यहाँ पे भी space नहीं है यहाँ पे space है अब इने में से आप duplicates को delete करोगे यह आसनी से delete हो जाएंगी ठीक है इस column को आप अपने data में से delete कर सकते हो यह हो गया ठीक है दोस्तो उसी तरह से यहाँ पे वी look up के लिए भी आपको यही काम करना आप एक काम कीजिए इस से इस column से इधर एक column add कर लीजिए तो मैं यहाँ पे column add कर लेता हूँ यह कर लिया य यह employee id मैंने copy की और यहाँ पे इसको paste कर दिया अब यहाँ पे मैं लगाता हूँ equal train bracket open और यह मैंने id लेली select कर ली bracket close enter किया और यहाँ पे double click कर देंगे तो यह नीचे तक सारा copy हो गया formula अब यहाँ पे लगा है formula यह देखिए तो हमें काम करेंगे यहाँ पहली id पे click कर दें तो यह column नीचे तक सारा select हो जाएगा चाहिए इसमें 1000 लाको record होंगे फिर से keyboard से press करेंगे ctrl c तो यह पूरा column copy हो गया अब इस select कियो है column पे right click करना है और paste special पे जाना है यहाँ से values को select करना है और ok कर देना है तो अब यह जो formulas थे यह values में convert हो गई आप देख सकते हो double click करने के बाद कोई भी space आपको कहीं भी दिखाई नहीं देगा और कोई trim का formula आपको दिखाई नहीं देगा अब यह वाला जो column था जहाँ पे spaces के साथ values लिखी हुई थी आप इस column को delete कर सकते हो मैंने इसको कर दिया delete तो अब यह formula लगातार काम करता रहेगा आप यहाँ पे कोई ID लिखके देख लिजिए P002 तो यहाँ पे यह अब काम करता रहेगा ठीक है दोस्तो तो यह चोटी समस्या थी आपको साथ इसने परिशान किया हो या future में कभी परिशान करें तो इसका आप त्यान रखिए दोस्तो यह जो space हम देते हैं मैंने यहाँ पे लिखा ABC space space enter किया तो यहाँ पे space आपको मिलेगा क्योंकि यह text value है अगर मैं यह space numeric value में देता हूँ 123 space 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 तो Excel क्या करता है numeric values में से space को automatic remove कर देगा तो numeric values में आपको यह समस्या नहीं आएगी अगर आपके data में text values हैं आप उन में से duplicate को remove करते हो या किसी formulas के अंदर आप इनको use करते हो तो आपको spaces की वज़े से समस्या आ सकती है तो उमीद करता हूँ वीडियो समझ में आ गया होगा अच्छा लगा तो like share comment करने ना भूलें मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तो थैंकि दोस्तो have a nice day जै हेंद वन दे मात्रम